Hello my dear students, welcome again, welcome to Magnet Brains Hindi medium. मैं आपकी अपनी प्रज्ञा गुप्ता लेकर आ गई हूँ बाबा गंभीरनाथ पाठ के प्रश्न और उत्तर। पाठ को हमने समझ लिया है, प्रश्न उत्तर का नंबर आ गया है, तो चलिए देखते हैं ये प्रश्न हमसे क्या पूछ रहे हैं। ठीक है, तो कमर कस के तैयार हो जाइए जरा आंसर देने के लिए, क्योंकि उत्तर देने हैं आपको। ठीक, संपूर्ण भारत के नाथ संप्रदाय के मठों और मंदिरों की देखरेख कहाँ की जाती है? ठीक है, जो पूरे भारत में नाथ संप्रदाय चल रहा है उसके जो मठ यानी कि आश्रम और मंदिर स्थापित किए गए हैं, उनका मतलब एक तरह से पूछा जाए तो हेड ऑफिस कहाँ है, है ना, वो कहाँ से उनकी देखरेख, उनका जो चलना है वो नियम कायदे कानून कहाँ से प्रचलित होते हैं। ठीक है, तो जानते हैं इसका उत्तर कि संपूर्ण भारत के नाथ संप्रदाय के मठों और मंदिरों की देखरेख गोरखपुर में स्थित गोरखनाथ मंदिर से की जाती है। मतलब ये उसका सेंटर पॉइंट है, यहाँ से उसकी जो सारे मठ और मंदिर हैं उसमें सारे नियम कायदे कानून जो भी वहाँ चलते हैं, जो भी सूचनाएं हैं, जो भी नए कार्यक्रम हैं, वो यहाँ से आयोजित किए जाते हैं और फिर सारे मठों में उनका मैसेज सर्कुलेट कर दिया जाता है। ठीक है, तो आप जिसे मैंने कहा ना हेड ऑफिस की तरह आप समझ सकते हैं, तो ऐसे आप इसको समझ सकते हैं। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर, जो कि है प्रश्न दो। बाबा गंभीरनाथ ने किससे दीक्षा प्राप्त की थी? ठीक है, किससे दीक्षा प्राप्त की थी, यानी धर्म आध्यात्म का ज्ञान इन्होंने किससे पाया था? तो बाबा गंभीरनाथ ने गोरखपुर के गोरक्ष पीठ के महंत बाबा गोपाल दास जी से दीक्षा प्राप्त की थी। पता है ना ये कैसे इनको मिले थे, पहले वाले गुरु ने कैसे इनको मना कर दिया था, उसके बाद ये इन्हें मिले और यहाँ पर फिर गोरक्ष पीठ में ही इन्होंने अपने आगे का अध्ययन शिक्षण प्रारंभ किया और फिर अंत समय तक वो वहीं रहे थे। ठीक है, तो बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर, जो कि है प्रश्न तीन। प्रश्न तीन हमसे पूछ रहा है, बाबा गंभीरनाथ ने नाथ संप्रदाय के किस सिद्धांत को पुनर्जीवित किया? पुनर्जीवित यानी एक ऐसा कोई सिद्धांत जो कि समाप्ति की ओर था, लेकिन उसको वापस से इन्होंने उसमें जान डाल दी और उन्हें पुनर्जीवित कर दिया। तो ऐसा कौन सी चीज थी, चलिए देखते हैं। बाबा गंभीरनाथ ने नाथ संप्रदाय के योग सिद्धांत को पुनर्जीवित किया। जो योग का सिद्धांत था वो काफ़ी डल होने लगा था, वो काफ़ी मतलब ऐसा लग रहा था कि जैसे उसको अपने अंत समाप्ति की ओर है, लेकिन इन्होंने उसमें जान डाल के इन्हें वापस से नए रूप में लोगों के समक्ष प्रस्तुत कर दिया था। तो उसे पुनर्जीवित करना कहा जाता है। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, जो कि है नंबर चार। पूछ रहा है हमसे, बाबा गंभीरनाथ कौन सा वाद्य यंत्र बजाकर भजनों का गायन करते थे? तो वाद्य यंत्र का मतलब होता है म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट। आपने देखा होगा जब भी किसी संगीत का गायन होता है, कोई गायक अपना गीत प्रस्तुत कर रहा होता है तो ढेरों वाद्य यंत्र उसके पीछे बजते हैं। वर्तमान समय में भी आप बॉलीवुड हॉलीवुड के अगर सॉन्ग सुनते हैं तो आप देखेंगे कि गाना एक ही होता है लेकिन उसमें ढेरों वाद्य यंत्र बजाए जाते हैं। तो यहाँ पर भी आपसे पूछा जा रहा है कि बाबा गंभीरनाथ कौन सा म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट बजाते थे और भजनों का गायन किया करते थे। तो जी हाँ, मुझे पता है आप समझ गए हैं, बहुत अच्छे से याद आ गया है कि वो सितार बजाकर भजनों का गायन किया करते थे। अभी वर्तमान समय में तो ढेरों में नए नए म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट आ गए हैं, ऑक्टोपैड वगैरह, और मुझे तो फिलहाल नाम भी याद नहीं आ रहे हैं, कितने सारी चीज़ें हैं। लेकिन जो पहले के हमारे म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट थे वो हारमोनियम, सितार, वायलिन, ये सारी चीज़ें हुआ करती थी। तो इनके आधार पर वो इन सब चीज़ों को बना के, सितार आपने देखा होगा इस तरीके से सरस्वती माँ के हाथ में भी सितार वीणा रहती है, है ना, तो उसी तरीके से उसको बजाकर ये भजनों का गायन किया करते थे। अकेले भजन सुनना अच्छा तो लगता है, मगर जब म्यूजिक उसके साथ हो जाता है तो वो सोने पे सुहागा हो जाता है, यानी उसको सुनना और भी अधिक कर्णप्रिय हो जाता है। ठीक है, तो ये सितार बजाकर भजनों का गायन किया करते थे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। बाबा गंभीरनाथ ने अपने अनुयायियों से किन कर्तव्यों का पालन करने के लिए कहा था? अनुयायी मतलब फॉलोअर्स, जिन्हें आप अभी अगर आप सोशल मीडिया की भाषा में समझें तो फॉलोअर्स को कहा जाता है, लेकिन यहाँ पर अनुयायी शब्द मतलब उनका अनुकरण करने वाले, जो इनसे सीख ले रहे थे, उनके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। तो बाबा गंभीरनाथ ने अपने अनुयायियों से <clears throat> किन कर्तव्यों का पालन करने के लिए कहा? तो ये जो चीज़ें हैं ये हमें भी माननी है, क्योंकि ये जो टीचिंग्स हैं ये हमारे लिए भी हैं। तो बाबा गंभीरनाथ ने अपने अनुयायियों से कहा कि साधु संतों का आदर, सम्मान और सेवा करना आप सभी का कर्तव्य होना चाहिए। जो हमारे ऋषि मुनि साधु संत हैं, इनका आदर करना, सम्मान करना, उनकी सेवा करना हमारा कर्तव्य होना चाहिए। ठीक है, चलिए तो देखते हैं आगे का प्रश्न। बाबा गंभीरनाथ का पवित्र समाधि स्थल, समाधि मतलब जहाँ पर इनका देहावसान होता है वहीं पर एक कक्ष टाइप का बनाकर वहाँ पर इनकी समाधि, उनको वहाँ पर बिठाकर उनको आदर सम्मान के साथ, और फिर वहाँ पर एक चबूतरा या आप जिसे कहें कि एक बना दिया जाता है आसन टाइप का, उसे कहा जाता है उनका समाधि स्थल। ठीक है, तो यहाँ पर हम जानेंगे कि बाबा गंभीरनाथ का जो पवित्र समाधि स्थल है वो कहाँ पर बना हुआ है। तो बाबा गंभीरनाथ का पवित्र समाधि स्थल गोरखपुर उत्तर प्रदेश के गोरक्षनाथ मंदिर जो है उसके पवित्र प्रांगण में, यानी उसी कैंपस में बना हुआ है। आज भी लोग उसके दर्शन करने जाते हैं, अपनी मान्यताएं वहाँ पर मनो मनौती जो होती है वो मांगा करते हैं। ठीक है, क्योंकि एक सिद्ध पुरुष थे इसीलिए इन्हें ईश्वरीय दर्जा भी प्राप्त है।
योगीवर गंभीरनाथ पुस्तक की रचना किसने की है? जी हाँ, आपको याद आ गया होगा कि किसके शिष्य ने इसकी रचना की है। तो जी हाँ, उनके परम प्रिय शिष्य जो बाबा गंभीरनाथ थे, उनके एक परम प्रिय शिष्य श्री अक्षय कुमार बंदोपाध्याय ने मुनिवर योगीनाथ मुनिवर गंभीरनाथ नामक पुस्तक की रचना की थी। ठीक है, उनके शिष्य ने ही इसकी रचना की थी, क्योंकि शिष्य को उनसे इंस्पायर था, उनके जीवन के बारे में सब कुछ जानने का प्रयास उसने कर लिया था, तो उन्होंने उसकी रचना हमारे लिए की है ताकि हम उसे पढ़कर इनके बारे में और अधिक चीज़ें जान सकें। तो इस प्रकार आज हमने कंप्लीट किया बाबा गंभीरनाथ चैप्टर। बचे हैं इसके एम सी क्यूज यानी कि बहुविकल्पीय प्रश्न जो हम अगले वीडियो में करने वाले हैं। तो आपने इनसे क्या सीखा, जो आपने टीचिंग्स ली, वो फटाफट से मुझे कमेंट बॉक्स में एक या दो तीन लाइनों में भेज दीजिए। हिंदी नहीं तो इंग्लिश में भेज दीजिए, जैसा मन करे वैसा भेजिए, बस भेजिए, क्योंकि मैं जानना चाहती हूँ कि इन सारी चीज़ों से आप क्या सीख रहे हैं, क्या शिक्षा हासिल कर रहे हैं। टीचिंग सबकी अलग अलग हो सकती है, किसी ने सच बोलने की प्रेरणा ली होगी, किसी ने सितार बजाने की ली होगी, किसी ने मानव का कल्याण करने की ली होगी। तो प्लीज़ मुझे ये सब ज़रूर भेजें कमेंट बॉक्स में, ये सब मुझे पढ़ना है, देखना है कि आपने क्या सीखा। ठीक है, magnet brains के वीडियोज़ आप देख रहे हैं, यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि सारे बोर्ड्स आपको जो ये दिखाई दे रहे हैं, ये सारे बोर्ड्स की हर एक कक्षा के वीडियोस यहाँ उपलब्ध हैं। तो बस उन सबको देखते रहिए, अपने काम का मोती चुनिए और उसे देखिए, सीखिए, पढ़िए और कंठस्थ कर लीजिए। अपनी कक्षा परीक्षा में अच्छा प्रदर्शन कीजिए। यहाँ पर C B S E English medium, Hindi medium, M P board, U P board, Bihar board प्रतियोगी परीक्षाओं की अगर हम बात करें तो N T S C, C U E T, साथ ही साथ ओलंपियाड्स और स्पोकन इंग्लिश की बढ़िया तैयारी कराई जाती है। आप विश्व के, भारत के नंबर वन ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हैं। ठीक है, ये बिल्कुल निःशुल्क है, यहाँ आपसे किसी चीज़ का कोई चार्ज नहीं लिया जाता। तो बढ़िया इन सारे वीडियोस को देखिए और बहुत सारा कुछ सीखिए। बुक्स और ई बुक्स के लिए भी आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दी है उस पर क्लिक करके उन्हें पा सकते हैं। हमारे साथ बने रहने के लिए, नए लोगों को जोड़ने के लिए आप फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और टेलीग्राम की मदद ले सकते हैं। और आखिरी में जो सबसे ज़रूरी है कि वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर। तो जी हाँ, मैं इस बार बिल्कुल ये नहीं कहने वाली हूँ क्योंकि मुझे पता है ये सारी चीज़ें आप लोग खुद ब खुद करने वाले हैं। तो बस शेयर करते रहिए, ज्ञान बांटते रहिए, ज्ञान की गंगा को बहाते रहिए। चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में एम सी क्यूज़ के साथ। तब तक रखिए अपना खास ख्याल। Bye bye.